आज बनाएगी बिना पियाज रहसन से सूरन की सबजी सूरन को अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से बुला जाता है इस कहीं पे इसे ओल बोलते हैं कहीं पे इसे जीमिकान बोलते हैं और कहीं पे इसे मेडरासी ओल भी बोलते हैं तो इसके पहले हम पीछे के छीलके को अच्छी तरह से उतार लेंगे उसके बाद शुटन को इस तरह से estáisquare में एक ब्रक हाईज में कट मी अपाइब का अलू भी देंगे आप चाहें तो बिना अलू को देंगे तो ज्यादा अने बनेगा है कि अ पानी रहे निकल जाए फिर अभी हम इसको फ्राइब करें दो चमस के लगबख सर्सों का तेल ने है उसमें हम जीद तरह से दे करें के अगर आप बिना कूकर का बनाईएगा तब इसक इस तरह से कीचेगा तो उसे में 50 पर संट कूख हो जाए को तो मैं कूख़ती इसको क्यांच होने तक इस तर्फाई जासे प्लेट में निकाल कि अलू को भी फ्राई करेंगे ऑलू को भी कलर चेंज होने तक प्ले Corinthians स्काली तकि आली के यह तरह सी आलु सी निकाल लेंगे खुथ इयुका से में एक चमस घी कि रही सुछी देंगे रीवाइ से तेज बताया लेओ और कुछ मोम क्वाशन बर्चीर एक चमस घ्टी मुट रख देंगे दो पींच हींग भी दिये हैं तो इसकीफ हो गया और नमक और हल्दी देंगे स्वात की अनुसा इस तरह से थोड़ा सा नमक हल्दी दे करके चलाएंगे और एक चमज गोटा जीरा दिये और भी थोड़ा सा पानी दे देंगे ताकि मसाला जले नहीं और अगर आप पियांस लशन से खाते हैं तो इस टाइम पर पियांस के एक मिदियन साइज के पियांज को पेस्ट करके दे दिजेगा और एक लशन को दे दीजेगा तो से बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनता है तो उसमें हम दिये हैं लाल मिर्ष का पॉडर ता उसके बाद हम इसमें दो चमज दही को फिट करके दे देंगे जीमी कंद के सब्जी में या सूरन के सब्जी में थोड़ा सा खटा देने से अच्छा लगता है खाने में इसमें हम कलर के लिए दिए कसमेरी लाल मिश का पॉडर जैसे तेल से प्रेट होने लगा तब उसमें एक चमज कसुरी मेथी को क्रॉश करके देंगे अब हम जैसे मसाला फ्राइए हो गया तब हम फ्राइए की हुए सूरन को इसमें दे देंगे इस तरह से चलाएंगे मसाला के सब अच्छी तरह से फ्राइए की हुए सूरन और आलू को मिलाएंगे और फिर अभी हम इसमें पानी गरम देंगे ठंडा पानी नहीं देंगे गरम पानी देंगे इतना देंगे ताइकि सब्जी डूब जाए इसमें अच्छी तरह से उपर तब तक पानी नहीं आना चाहिए बस डूबना चाहिए फिर अभी हम इसको अच्छी तरह से थोरा सा चला लेंगा और बॉयल हो जाएगा तब हम इसको कूकर में ले लेगा कूकर में ट्रांसपर करने के बाद कुछ इस तरह से लगेगा देखिए पानी और सुरन के इसमें डूबना नहीं चाहिए पूरा बस थोरा सा खाली रहना चाहिए लोटू हाई फ्लेम पर तिन सीटी लगा लेंगा बस रिडी हो जाएगा इस तरह से बहुत ही इजी है देखि